और अब ये ऑलमोस्ट ओवर होने वाला है। हाय दोस्तों, welcome to Om your helper. दोस्तों, मैं कई दिनों से ये vanish oxy action liquid जो है इस्तेमाल कर रही हूँ। आज के वीडियो में हम वैनिश के साथ एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करेंगे। हम वैनिश का टेस्ट लेंगे। हम चेक करेंगे कि क्या ये जो vanish oxy action है, ये जो वाइट शर्ट पे पीला दाग लगा हुआ है, क्या इसे ये वॉशिंग मशीन में निकाल पाता है? Let's see. मैं इस दाग को निकालने के लिए कोई भी ब्रश का इस्तेमाल नहीं करने वाली हूँ, सिर्फ वैनिश और डिटर्जेंट का इस्तेमाल करूँगी। अभी मैं आपको एक बहुत अच्छा सा टिप देने वाली हूँ। आप वॉशिंग मशीन को खोलें और जो उसका डिटर्जेंट ट्रे है उसको बाहर निकालें और डिटर्जेंट ट्रे के ऊपर ही जो भी आपका स्टेन वाला एरिया है, जिस शर्ट में मेरा स्टेन लगा हुआ है, उस एरिया को मैं डिटर्जेंट ट्रे के ऊपर रख दूँगी कि वो मुझे साफ-साफ दिखाई दे कहाँ पे स्टेन है, और साथ में जब मैं वैनिश डालूँ तो वो वैनिश भी अच्छे से स्प्रेड हो सके।
मैं इसका जो एक ढक्कन है वो पोर करूँगी। सी, मैंने एक ढक्कन से थोड़ा सा कम लिया है।
अब ये जो स्टेन है मैं इसके ऊपर डायरेक्टली पोर कर रही हूँ। वैसे आपको डिटर्जेंट ट्रे में बगल में साइड में बबल्स दिख रहे होंगे, ऑक्सी बबल्स वहाँ बन रहे हैं। शर्ट पे तो नहीं बन रहा, लेकिन डिटर्जेंट ट्रे में आपको वो ऑक्सी बबल्स नज़र आ रहे होंगे। 10 मिनट तक हम इसी तरीके से वैनिश शर्ट के ऊपर लगा रहने देंगे। 10 मिनट बाद मैं इसमें थोड़ा सा डिटर्जेंट पोर कर लूँगी। बिल्कुल थोड़ा सा ही डिटर्जेंट पोर करूँगी। ऐसा मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि देखिए हम इसमें कोई ब्रश नहीं लगा रहे हैं, हम वॉशिंग मशीन में इसे डायरेक्टली धो रहे हैं, तो स्टेन अच्छे से निकल जाए इसलिए मैं ये छोटा सा आइडिया लगा रही हूँ। माइट it works कि इससे डिटर्जेंट डालने से जो है वो स्टेन निकल जाए। वैसे सिर्फ और सिर्फ वैनिश के ऊपर यही लिखा हुआ है कि आपको 10 मिनट के लिए स्टेन के ऊपर वैनिश लगे रहने देना है। That's it. मैं इस वाइट शर्ट के साथ और भी कपड़ों को धोने वाली हूँ, तो मेरे पास 7-8 कपड़े और हैं, मैं उन्हें भी वॉशिंग मशीन में डाल लेती हूँ। सारे कपड़ों को डालने के बाद मैं अब शर्ट को भी डाल देती हूँ। मैं यहाँ डिटर्जेंट ट्रे को बंद कर दूँगी और वॉशिंग मशीन का लीड लगा के पावर ऑन कर लूँगी। वॉशिंग मशीन के ऊपर ये जो पावर बटन है हम इसे प्रेस करके पावर ऑन कर देंगे। बाय डिफ़ॉल्ट P1 programme रहता है जो कि डेली प्रोग्राम रहता है, हम इसी प्रोग्राम में रहने देंगे, वरना प्रोग्राम बटन दबा के प्रोग्राम चेंज भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे है अल्ट्रा क्लीन का ऑप्शन, जिससे कि गर्म पानी आता है वॉशिंग मशीन में, पर आज हम नॉर्मल पानी में ही धोने वाले हैं। वैसे गर्म पानी में धोने से ज़्यादा गंदगी निकलता है। अब मैं जाऊँगी स्टार्ट और पॉज बटन के ऊपर। हम यहाँ प्रोग्राम को कर देंगे स्टार्ट। प्रोग्राम स्टार्ट करने के बाद मशीन 1-2 मिनट के लिए घूमती है और कपड़ों का वेट लेती है और बताती है कि आपको कितना डिटर्जेंट डालना है। यहाँ जैसे 1 कप लिखा हुआ है तो हम 1 कप डिटर्जेंट ले लेंगे। अब ये जो एरियल का डब्बा है, इसका न्यू पैकेजिंग हो गया है, इसका जो कप है वो चेंज हो गया है और ये कप जो है काफ़ी साइज़ में बड़ा है पुराने वाले के कंपैरिजन में। पुराने वाले कप में आप देख सकते हैं सिक्सटी एम एल का मार्किंग भी था, इसमें सिक्सटी एम एल का मार्किंग भी नहीं है और ये साइज़ में भी ज़्यादा बड़ा है, तो इसमें ज़्यादा डिटर्जेंट अटता है, तो आपका डिटर्जेंट जल्दी जल्दी ज़्यादा ख़त्म होगा। इसलिए मैंने इसका ये पुराना वाला पैकेजिंग का जो ये कैप है मैं इसे बचा के रखी हूँ और मैं इसे ही डालूँगी एक कप, इसी से मैं डालूँगी एक कप। मैंने डिटर्जेंट ट्रे खोल के एक कप इसी को डाल दिया है। मैं एक कप यहाँ डाल दे रही हूँ डिटर्जेंट। ये सारे कपड़ों के लिए इनफ है यहाँ पे। अब हम डिटर्जेंट ट्रे बंद कर लेंगे और वॉशिंग मशीन का लीड लगा देंगे। वॉशिंग मशीन ने यहाँ पर 34 मिनट्स का टाइम लिया है और पानी आना शुरू हो गया है। तो लेट्स सी अब प्रोग्राम कंप्लीट होने के बाद हमें क्या रिजल्ट मिलता है। अब हमारा प्रोग्राम कंप्लीट हो चुका है, तो अब हम चेक करते हैं कि क्या हमारे वाइट शर्ट से जो दाग है वो चला गया है। पर यहाँ पे तो मुझे दाग नज़र आ रहा है दोस्तों, ये तो पूरी तरीके से इसका दाग गया ही नहीं। अच्छा चलिए हम देखते हैं कि क्या इसे धूप में ड्राई करने के बाद इसका हल्का होता है कि नहीं दाग। वीडियो के लास्ट में एक इंपॉर्टेंट टिप है, वो ज़रूर देखिएगा। अब शर्ट सूख चुकी है और यहाँ दाग भी काफ़ी हद तक हल्का हो गया है, पूरी तरीके से गायब नहीं हुआ है बट बहुत हल्का हो गया है। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट टिप की बारी आई। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में दिखाया था कि मेरा ये वैनिश का बॉटल ऑलमोस्ट फिनिश होने वाला है, तो आखिर मैंने इस वैनिश को यूज़ कैसे किया, कहाँ कहाँ यूज़ किया। तो जब भी मैं बेडशीट को वॉश करती हूँ, मैं ये ultra clean option washing machine का चूज़ करती हूँ। हॉट वाटर, गर्म पानी में धोना पसंद करती हूँ अपने बेडशीट को। अगर आपने मेरी पुरानी वीडियो देखी होगी तो आपको पता होगा। और साथ ही में मैं कोशिश करती हूँ कि एक ढक्कन डिटर्जेंट के साथ साथ मैं एक ढक्कन वैनिश का इस्तेमाल करूँ। वैनिश डालने से क्या होता है ना कि जो भी इसमें कड़ी कड़ी डर्ट है जमी हुई एकदम, वो निकल जाती है और कपड़ों में एक चमक भी आ जाता है। तो आप जब भी बेडशीट धोए तो आप वैनिश का इस्तेमाल कर सकते हैं।